DRISHTI IAS ने जो आपके mppsc prelims को ध्यान में रखते हुए मॉडल पेपर निकाले हुए हैं, ये आपका पांचवा पेपर है। इससे पहले हम लोग देखा होगा कि आपने चार पेपर हम लोग ख़त्म कर चुके हैं। और आप सभी लोगों को मालूम ही है कि जब से नया पाठ्यक्रम आया हुआ है mppsc prelims का, उसके बाद पहली बार ये प्रीलिम्स होने जा रहा है। तो आप लोग मॉडल पेपर देख लें ज़रूर, ठीक है। और DRISHTI IAS की मेन साइट पर जाके आप लोग पुराने पेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं और मॉडल पेपर भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और भी बहुत सारी जानकारियाँ वहाँ साझा की जाती हैं, तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, डाली जाती हैं। और भी आपको किसी एग्जाम के बारे में एक जनरल जानकारी देखना है तो वहाँ आपको वो भी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए इसे हम लोग देख लेते हैं। और आप सभी को मालूम है कि ये जी, जी एस फर्स्ट है, यानी कि सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट का है। और दूसरा आप सी सेट होता है जो आप देखते हैं कि अधिकतर लोग क्वालिफाई कर लेते हैं, उसमें पासिंग मार्क चाहिए होते हैं, समझ रहे हैं आप लोग। लेकिन ये पेपर आपका जो फर्स्ट है, ये सौ क्वेश्चंस रहते हैं, इसमें आपके दो सौ नंबर का रहता है, ठीक है। और माइनस मार्किंग नहीं है mppsc में, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई थी? क्षेत्रीय ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी, ये आप लोगों को बताना है। तो आप सभी को मालूम होगा कि ये उन्नीस सौ पचहत्तर की बात है। कब हुई थी? उन्नीस सौ पचहत्तर में, यानी कि इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। सूची दो, इसमें आप देखें कि क्वेश्चन नंबर दो में सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है। ये एक तरफ आपके सूची एक में हड़प्पा स्थल दिए गए, दूसरी तरफ आप देखेंगे उनकी स्थिति कि कहाँ कौन है, ठीक है, ये बता रहा है। रंगपुर ये कहाँ देखने को मिलेगा आपको? रंगपुर ये आप देखेंगे कहाँ? गुजरात में। कहाँ? गुजरात में। कालीबंगन ये राजस्थान में। राखीगढ़ी ये आप देखेंगे हरियाणा में। मोहनजोदड़ो सिंध में, ठीक है। इस तरह से आप लोग देखिए। रंगपुर कहाँ है? ये आप सभी जानते हैं गुजरात में आपको। कालीबंगन ये आपका राजस्थान, राखीगढ़ी हरियाणा, मोहनजोदड़ो सिंध। तो इसमें क्या लगाओगे? बी ऑप्शन। क्या लगाओगे? B option. अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है तीसरा, निम्नलिखित में से किसे missile women of India title से जानते हैं आप लोग? तो इसमें आप लोगों को मालूम होगा टेसी थॉमस को। टेसी थॉमस को क्या होगा इसमें? तीसरे में सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर चार, राजगृह, वैशाली और पाटलिपुत्र में निम्नलिखित में से कौन सी एक समानता है? कौन सी एक समानता है? तो इसमें देखेंगे ये सभी वो स्थान है जहां बौद्ध संगतियां हुई हैं आपकी। आप देखेंगे राजगृह में भी हुई है, वैशाली में भी हुई है, पाटलिपुत्र में भी हुई है, ठीक है, तो ये वही है। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे।
क्वेश्चन नंबर है पांच, निम्नलिखित में से कौन सी रचना हर्ष द्वारा रचित मानी जाती है? तो ये याद रखिए आप लोग, प्रियदर्शिका भी, भी आपकी, रत्नावली भी है, नागानंद भी है। प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागानंद। तो इसमें आप लोग क्या लगाएंगे? डी ऑप्शन, क्योंकि तीनों ये आपकी हर्ष द्वारा रचित है रचनाएं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छठवां क्या पूछ रहा है आपसे? संगमकालीन राजव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है पूछ रहा है। इस युग में वंशानुगत राजतंत्र का प्रचलन था, बिल्कुल सही है ये। समकालीन ग्रंथों में चक्रवर्ती राजा का अवधारणा अज्ञात थी। राजा की शक्ति पर पांच परिषदों का नियंत्रण होता था। तो इसमें आप देखेंगे बी ऑप्शन सही नहीं है आपको, छठवें में आप लोग बी लगाएंगे, ठीक है। बाकी आपका ए और सी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है? प्रसिद्ध कवि राजशेखर किस वंश के दरबारी कवि थे? तो यह आप लोग याद रखिए कलचुरी। साथ में आप लोग क्या लगाएंगे? ए। क्वेश्चन नंबर आठ, मियां तानसेन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यानी कि तीन तो आपके सही होंगे, एक आपका गलत होगा, तो आपको गलत चुनना है। क्या चुनना है? गलत। बादशाह अकबर द्वारा उन्हें दी गई उपाधि तानसेन थी। तानसेन ने हिंदू देवी देवताओं से संबंधित ध्रुपदों की रचना की। तानसेन ने अपने संरक्षकों से संबंधित गीतों की रचना की। तानसेन ने अनेक रागों की मौलिक रचना की। तो याद रखिए इसमें ए गलत है आपका, बाकी बी सी डी सही है। तो आठ में क्या लगाओगे आप लोग? ए। तानसेन का मकबरा कहाँ है आप लोग ये जरूर बताइए आप लोग नीचे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? अब यहां भी आप देखेंगे तीन तो आपके सही होंगे, एक आपका गलत होगा, तो गलत आपको चुनना है, सही नहीं है। क्या पूछ रहा है? सही नहीं है। तो इसमें फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में व्यापार अंग्रेजों के बाद शुरू किया। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी पूरी तरह फ्रांस की सरकार से स्वतंत्र थी। फ्रांसीसी गवर्नर जनरल डुफले के समय फ्रांसीसियों की दक्षिण भारत में शक्ति चरम की सीमा पर थी। वांडीवास युद्ध के बाद हुई पेरिस संधि के बाद फ्रांसीसी भारत में केवल व्यापार केंद्रों के रूप में काम कर सकते थे तथा ना तो वे अपने कारखानों की किलेबंदी कर सकते थे और ना ही वहां सैनिक रख सकते थे। तो इसमें आप देखेंगे सही कौन सा नहीं है, बी आपका ऑप्शन सही नहीं है, बाकी ए सी डी आपका सही है। नौ में क्या लगाओगे? नौ में क्या लगाओगे? बी ऑप्शन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस क्या पूछ रहा है? निम्नलिखित में से कौन सी स्थायी बंदोबस्त की विशेषता नहीं है?
तो तीन तो विशेषताएं होंगी, एक नहीं होगी, नहीं आपको देखनी है। तो इसमें आप देखेंगे स्थायी बंदोबस्त ने भू स्वामित्व का अधिकार जमींदारों में निहित किया। स्थायी बंदोबस्त ने कृषकों के प्रथागत दखल अधिकार को ध्यान में बनाए रखा। स्थायी बंदोबस्त के अधीन उच्च मालगुजारी निर्धारण का भार कृषकों पर डाल दिया गया। स्थायी बंदोबस्त के अधीन भूमि के वास्तविक कृषकों की दशा में गिरावट आई। तो इसमें आप देखेंगे बी ऑप्शन होगा आपका गलत, बाकी ए सी डी आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिए। अठारह सौ सत्तावन में कलकत्ता में प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? अठारह सौ सत्रह में कलकत्ता में प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो याद रखिए थी डेविड हेयर। ग्यारह में सी, ग्यारह में सी। क्वेश्चन है हमारे सामने बारह, सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है आपको, एक तरह से सही जोड़ियां की तरह है। ये आपके अधिनियम हो गए और ये वर्ष हो गए जिस अधिनियम में आया हुआ है। तो इसमें सबसे पहले आप लोग रॉलेट एक्ट ये कब आया था बताइए? तो उन्नीस सौ उन्नीस में। इसे आप लोगों ने देखा होगा कि काला कानून भी कहते हैं। नमक मार्च कब हुआ था? नमक मार्च ये कब हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ तीस की। चौरी चौरा की घटना उन्नीस सौ बाईस, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस। और आप सभी जानते हैं कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की तरफ से एकमात्र व्यक्ति कौन थे भाग लेने वाले? गांधी जी। कांग्रेस ने दूसरे ही केवल गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, ठीक है। और तीनों में आपने देखा होगा कि भीमराव अंबेडकर साहब ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। तो बारह में आप लोग क्या लगाएंगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही है आपका। भारत की न्यूक्लियर रिएक्टर्स में कौन सा ईंधन प्रयुक्त होता है, उपयोग किया जाता है? तो याद रखिए यह है आपका यूरेनियम दो सौ अड़तीस, यूरेनियम दो सौ अड़तीस। तेरह में आप लोग डी लगाएंगे। क्वेश्चन है चौदह, पट्टचित्र के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पट्टचित्र के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ये आप देखेंगे यह उड़ीसा की चित्रकला शैली है, यह उड़ीसा की चित्रकला शैली है, यानी कि चौदह में आप लोग डी लगाएंगे। क्वेश्चन है हमारे सामने पंद्रह, भारत के राष्ट्रपति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहां भी आप देखेंगे तीन आपके सही होंगे, एक सही नहीं है, वही आपको चुनना है। तो इसमें आप देखेंगे कि राष्ट्रपति के पास पारिस्थितिक जनित विवेकाधिकार नहीं है, परंतु उसके पास कुछ संवैधानिक विवेकाधिकार हैं। संसद का सत्र न चल रहे होती होने की स्थिति में राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की अधिकार है। आर्टिकल एक सौ तेईस के तहत अध्यादेश जारी करता है ना राष्ट्रपति। राष्ट्रपति अंतर्राष्ट्रीय मंचों मामलों में भारत का प्रतिनिधित्व करता है, कूटनीतिक जैसे राजदूत और उच्चादाय उच्चायुक्तों को भेजता है। वह भारत के सैन्य बलों का सर्वोच्च सेनापति होता है। वह थल सेना, नौसेना, वायुसेना के प्रमुखों की नियुक्ति भी करता है। बिल्कुल सही है। तो इसमें आप लोग लगाएंगे पंद्रह में ए ऑप्शन आपका गलत है, बाकी बी सी डी बिल्कुल सही है। और सही नहीं है पूछ रहा है तो आप लोगों को क्या गोला भरेंगे वहां, ए। और बड़ा समझदारी से गोला भरा करिएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि एक बार वहाँ अगर गलती हो गई तो हो गई, फिर आपके पास सुधारने का कोई एक तरह से मौका भी नहीं मिलता है। और बड़े ध्यान से भरा करिएगा, ठीक है, एक एक मिला के। सोलह क्वेश्चन हमारे सामने क्या पूछ रहा है, कोई भी नई अखिल भारतीय सेवा, भारतीय सेवा किसके द्वारा सृजित यानी कि सृजित बनाई जाती है, जा सकती है? तो याद रखिए इसमें राज्यसभा के किसी प्रस्ताव द्वारा। किसके? राज्यसभा के किसी प्रस्ताव द्वारा। क्वेश्चन है हमारे सामने सत्रह, संविधान में उल्लिखित भाषाई अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ भी आप देखेंगे तीन कथन सही है, एक कथन गलत है, और वही गलत आपको चुनना है। तो आपको चुनना है संघ या राज्य में प्रयोग की जाने वाली भाषा, किसी भी भाषा में संघ या राज्य के किसी सरकारी कार्यालय में शिकायत करने का अधिकार, प्रत्येक राज्य द्वारा भाषाई अल्पसंख्यकों के बच्चों की शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षित करने के लिए पर्याप्त सुविधाएँ प्रदान करना, राष्ट्रपति भाषाई अल्पसंख्यकों के संवैधानिक रक्षोपाय से संबद्ध सभी मामलों की जांच के लिए एक विशेष पदाधिकारी की नियुक्ति कर सकता है जो उस रिपोर्ट को करेगा, उसे रिपोर्ट करेगा। और संविधान केंद्र पर हिंदी भाषा के प्रोत्साहन, प्रसार और विकास के लिए कोई कर्तव्य आरोपित नहीं करता। तो इसमें आपका डी गलत होगा, ठीक है, और बाकी आपके एबीसी सही होंगे। तो सत्रह में क्या लगाओगे? डी। सत्रह में डी। अनुच्छेद तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन के तहत आपातकाल की स्थिति के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? सही पूछ रहा है। तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत अधिकतम तीन वर्ष के लिए हो सकती है, और जबकि तीन सौ बावन के तहत यह अनिश्चित काल तक कायम रह सकती है। और आप जानते हैं कि तीन सौ छप्पन आपका राष्ट्रपति की से राष्ट्रपति शासन की बात करता है, तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल की बात करता है, ठीक है। तो ये भी याद, तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे। क्या लगाएंगे? अठारह में ए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किसी राज्य में पंचायतों के निर्वाचन की तिथि की घोषणा कौन करता है? तो याद रखिए आपका राज्य निर्वाचन आयोग। एक बात हमेशा याद रखिए, जो भारत का निर्वाचन आयोग है ये आपके लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इनके चुनाव करवाता है, इनसे संबंधित सभी निर्णय लेता है। लेकिन जो आपके स्थानीय चुनाव होते हैं वो हर राज्य में आप देखते हैं कि एक निर्वाचन आयोग होता है, तो वही करता है ये धरता, ठीक है, ये भी याद रखिए। क्वेश्चन नंबर बीस, संविधान संशोधन विधेयक के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्या पूछ रहा है? सही नहीं है संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में। और विधेयक का मतलब होता है कि आप देखिए लोकसभा राज्यसभा में जब तक रहेगा वो विधेयक कहलाएगा। जैसे ही राष्ट्रपति साहब की सहमति मिलती है वो अधिनियम बन जाता है या संशोधन बदल जाता है पूरी तरह से। लोकसभा का अध्यक्ष लोकसभा का अध्यक्ष विवेक को अध्यक्ष विधेयक को पारित कर, कराने के लिए दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाता है, बुला सकता है। विधेयक को प्रत्येक सदन द्वारा विहित विशेष बहुमत से अलग अलग पारित किया जाना चाहिए। विधेयक को संसद के किसी भी सदन में पुनः स्थापित किया जा सकता है। विधेयक को गैर सरकारी सदस्यों द्वारा प्रायोजित भी किया जा सकता है। तो याद रखिए इसमें ये आपका गलत है। बड़े ध्यान से सुन लीजिए, जो आपकी संयुक्त बैठक होती है इसे बुलाता राष्ट्रपति है, लेकिन इसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है, लोकसभा स्पीकर करता है, बुलाता नहीं है, याद रखिए इस बात को। तो बीस में क्या लगाओगे? ए। क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित कथ-, निम्नलिखित में कथनों में से कौन सा सही नहीं है? सही नहीं है पूछ रहा है, समझ रहे हैं? तो इसमें भी आप देखेंगे एक तो आपका सही नहीं होगा, बाकी तीन तो सही होंगे। तो सही नहीं है चुनना है आपको। शिलोंग पठार भारत के प्रायद्वीपीय पठार का पुरांत शाही विस्तार है। अरावली पर्वत भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है। विंध्यन पर्वत श्रृंखला बलन पर्वत का उदाहरण है। राजमहल की पहाड़ियां उच्च भूमि लावा निक्षेपों में संगठित है। तो इसे याद रखिए, इक्कीस में आप लोग सी बिल्कुल गलत है, बाकी ए बी डी आपका बिल्कुल सही है। लेकिन इसमें आप देखेंगे कि गलत पूछा है तो क्या लगाओगे? सी। क्वेश्चन हमारे हमारे सामने बाईस, सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है आपको। नदी पर अपवाह प्रतिरूप के संदर्भ में नीचे दी गई सूचियों को मिलाना है आपको। तो इसमें आप देखेंगे अपवाह प्रतिरूप पेड़ की शाखा के अनुरूप, ये आप देखेंगे वृक्षाकार प्रतिरूप। जब नदी पर्वत से निकलकर सभी दिशाओं में बहती है, जब पर नदी पर्वत से निकलकर सभी दिशाओं में बहती है, तो ये आप देखेंगे आपकी अरीय प्रतिरूप, ठीक है। जब मुख्य मुख्य नदियाँ एक दूसरे के समानांतर एवं सहायक नदियाँ उनके समकोण पर मिलती हैं, तो ये आप देखेंगे जालीनुमा प्रतिरूप। जब सभी दिशाओं से नदियाँ बहकर किसी झील या गर्त में विसर्जित होती हैं तो अभिकेंद्रीय प्रारूप। तो इस तरह से आप लोग क्या लगाओगे इसमें? सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, बाईस में सी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तेईस, पैकोंग पैकोंग त्सो झील जिसमें होकर भारत और चीन के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी कि एलएसी एलएसी गुजरती है, ये कहाँ देखने को मिलेगी आपको? याद रखिए आपकी लद्दाख में। आप देख रहे हैं यही विवाद चल रहा है हमारा और चाइना का। क्वेश्चन नंबर हमारा है चौबीस, सिंचाई की विधि और टिप्पणी और सही सम्मिलित आपको देखना है। तालाब, कुल सिंचित क्षेत्र में 2.97 यानी कि दो दशमलव संतानवे प्रतिशत सिंचाई के लिए योगदान मध्य और दक्षिण भारत में प्रयुक्त होता है। नहरें कुल सिंचित सिंचित क्षेत्र में चौबीस दशमलव चौवन प्रतिशत के सिंचाई के लिए योगदान है। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब और का सिंचाई का प्रमुख स्रोत है। कुएं एवं नलकूप ये आप देखेंगे मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, पंजाब, महाराष्ट्र के छोटे क्षेत्रों में प्रयुक्त है और कुल सिंचित क्षेत्र में एक क्या एक इकसठ दशमलव अंठावन प्रतिशत सिंचाई के लिए योगदान देता है। इसमें आपके चारों सही हैं, क्या लगाओगे? डी ऑप्शन। इस तरह के क्वेश्चंस आप देखेंगे आपके सिविल सर्विस तो और यूपीपीसीएस स्टेट में ज़्यादा आते हैं, लेकिन कभी-कभी एमपी में भी इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं। सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है आपको। एक तो आपके सूची एक में खनिज जमाव और एक में एक तरफ राज्य, इन्हें आप लोगों को मिलाना है। जिप्सम राजस्थान, जिप्सम कहाँ? राजस्थान। ग्रेफाइट अरुणाचल प्रदेश। फ्लोर स्पार ये आप देखेंगे गुजरात। निकेल ये उड़ीसा। इसमें आपका 25 में सी लगाएंगे आप लोग, ठीक है, 25 में सी। क्वेश्चन है हमारे सामने 26, निम्नलिखित राष्ट्रीय जलमार्ग में से कौन सही सम्मिलित है? सही सम्मिलित पूछ रहा है, तो इसमें आप N N W two A Sadiya से Dhubri, N W three Kottapuram Kollam से Kollam, N W one Prayagraj Allahabad से हल्दिया। इसमें याद रखिए आपके तीनों सही हैं। 26 में आप क्या लगाएंगे? 26 में लगाएंगे आप लोग डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27, दिन और रात की अवधि से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है? तो भूमध्य रेखा के निकट अंतर न्यूनतम होता है इसमें, और उससे दूर जाते हुए प्रगामीता बढ़ती जाती है एक तरह से, ठीक है, अंतर बढ़ता जाता है। तो 27 में भी आप लोग ए लगाएंगे। इसे आप लोग टेलीग्राम पर भी मैंने डाल दिया था, वहां से डाउनलोड करके आप लोग अपने पास रख लीजिए, वहां से आप लोग देखते रहिए आराम से, पेपर देने से पहले देख जाना। उसके बाद 28 क्वेश्चंस क्या पूछ रहा है? 28 क्वेश्चंस कह रहा है हमसे कि मृदा, मृदा का लवणीभवन मृदा में 31 सिंचित जल के बाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिजों से उत्पन्न होता है। सिंचित भूमि पर लवणीभवन का क्या प्रभाव पड़ता है? क्या प्रभाव पड़ता है बताइए। यह कुछ मृदाओं को आप परागम्य बना देता है। 28 में बी। क्वेश्चन नंबर 29, सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है आपको। सूची एक और सूची दो को क्या करना है? सम्मिलित करना है।
झोब मंडल, इसके बारे में बताइए। झोब मंडल मौसम उससे उसमें जो परिवर्तन होता है झोब मंडल में। मध्य मंडल ऊंचाई के साथ तापमान में कमी, तापमंडल लंबी दूरी के संचार में सहायक, और समताप मंडल, समताप मंडल में आप देखेंगे ओजोन परत और हवाई जहाजों के उड़ने के लिए आदर्श स्थिति प्रदान इसमें होती है, ठीक है, समताप मंडल में, याद रखिए इसे। तो इसमें आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इन, इनसे भी आपके कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन हमारा हमारे पास तीस, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में एल्बिडो उच्चतम हो, होगा? तो याद रखिए हिमा हिमाच्छादित क्षेत्र ध्रुव में, ठीक है, तीस में आपका ए। क्वेश्चन नंबर इकतीस क्या पूछ रहा है? सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है। एक तो महासागरीय धाराएं हो गई, दूसरी तरफ आप देखेंगे तट हो गए आपके, महासागरीय धाराएं और तट। हम्बोल्ट, हम्बोल्ट ये चिली पीरो, चिली पीरो, उत्तरी अटलांटिक अफवाह, उत्तरी अटलांटिक अफवाह, ये यूनाइटेड किंगडम और नॉर्वे, बे, बेंगुएला, ये आप देखेंगे नामीबिया, अंगोला, अल अगुलहास, मोजाम्बिक, मेडागास्कर। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? बी ऑप्शन बिल्कुल सही, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने बत्तीस, भारत में खाद्य राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन कब से प्रभावी हुआ था? तो ये आपको याद रखना होगा दो हज़ार सात आठ की रबी फसल से। तो इसमें आपका डी बत्तीस में डी। तैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सी रचना भवानी प्रसाद मिश्र की नहीं है पूछ रहा है। तो इतना तो क्लियर है कि तीन तो होंगी, एक नहीं होगी, नहीं वाली आपको चुनना है। कुमकुम ए है तट की खोज, विनोबा स्तवन और हम बिस्वाई जन्म के। तो याद रखिए इसमें बी ऑप्शन होगा, बी आपका नहीं है, तट की खोज इनकी रचना नहीं है। कुमकुम है, विनोबा स्तवन है और हम बिस्पाई जन्म के, ठीक है, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सम्मिलित है? राष्ट्रीय उद्यान हो गए, एक तरफ आपकी राज्य हो गए, ये आपको बताना है। श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान आंध्र प्रदेश में है, बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक, माधवपुर राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश। तो ये आपके तीनों सही हैं, बिल्कुल सही सम्मिलित हैं। तो चौंतीस में आपका बी, चौंतीस में डी, माफ करिए डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल वनस्पति संरक्षण हेतु स्वस्थानीय इन सीटो पद्धति नहीं है? तो इसमें आप, आप देखेंगे कि आपका वनस्पतिक उद्यान नहीं है, जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र है, बायोस्फीयर रिजर्व, राष्ट्रीय पार्क, वन्यजीव प्राणी अभ्यारण्य, वन्य प्राणी अभ्यारण्य। तो पैंतीस में आपका बी।
क्वेश्चन नंबर छत्तीस, वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो याद रखिए संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। और याद रखिए इस तरह के जो भी आपके संस्थान हैं इनसे क्वेश्चंस आपके हर बार एक दो क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चंस आते रहते हैं। यहाँ तक कि सिविल सर्विस में भी आप देखेंगे कि तीन चार क्वेश्चन आ जाते हैं, कभी कभी पाँच तक आ जाते हैं। तो इन संगठनों के बारे में एक आप लोगों को जानकारी सामान्य होनी चाहिए और ये जो रिपोर्ट जारी करता है उन्हें भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। छत्तीस में आपका डी। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सूची एक सूची दो पर आपको देखना है और सूची एक में आपके कन्वेंशन दिए गए हैं और मुख्य रूप से संबंधित किससे संबंधित हैं सूची दो में, इन्हें आपको एक तरह से मिलान करना है। तो बेसल कन्वेंशन, बेसल कन्वेंशन तो इसमें आप देखेंगे एक खतरनाक कूड़ा करकट, रोटरडैम कन्वेंशन कीटनाशक से, स्टॉकहोम कन्वेंशन, स्टॉकहोम कन्वेंशन जैविक कार्बनिक प्रदूषक से और मीनामाता कन्वेंशन पारद मरकरी से। तो इसमें आप लोग सी लगाएंगे, सैंतीस में सी, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तीस, पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर रहा है कृत्रिम उपग्रह इसलिए पृथ्वी पर नीचे नहीं गिरता क्योंकि पृथ्वी का आकर्षण क्या करता है, उसे उसकी गति के लिए आवश्यक त्वरण प्रदान करता रहता है। तो इसमें आपका अड़तीस में डी। क्वेश्चन नंबर उनतीस, उनतालीस सॉरी, ध्वनि के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है पूछ रहा है। यह ठोस, द्रव और गैस निर्वात सभी में संचरण कर सकती है। इसकी तीव्रता डेसिबल में मापी जाती है। मानव कानों के लिए इसकी श्रव्य आवृत्ति की परास लगभग 20 हर्ट्ज से आप देखेंगे 20,000 हर्ट्ज तक देखने को मिलेगी। ये देखिए वन लाइनर में क्वेश्चन MPPSC में पिछली बार कई कई बार ये पूछ लिया है क्वेश्चन। तो इसमें आप देखेंगे तीन तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं। तो इसमें आप देखेंगे ए आपका गलत होगा, बाकी बी और सी बिल्कुल सही है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40, राष्ट्रीय साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल की शुरुआत कब की गई थी? राष्ट्रीय साइबर अपराध रिपोर्टिंग की शुरुआत कब की गई थी? तो याद रखिए यह है आपका 30 अगस्त 2019, 30 अगस्त 2019। 41 क्वेश्चन है, फेफड़ों से ऑक्सीजनित होकर रक्त कहाँ जाता है? तो याद रखना होगा ये, ये आपका बायां अलिंद में, किसमें? बायां अलिंद में, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण निष्पादित करने की क्षमता वाले पादप निम्नलिखित में से किस एक जीव प्रकार के अंतर्गत आते हैं?
तो ये आते हैं आपकी ऑटोट्रॉफ के अंतर्गत, बयालीस में सी। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, प्रयास समाचारों में आने वाला कास नाइन नाइन प्रोटीन क्या है ये? तो ये आप देखेंगे लक्ष्य साधित जीन संपादन में प्रयुक्त आणविक कैंची है ये, ठीक है, तैंतालीस में आपका ये। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस चवालीस, टैंक रोधी मिसाइल नांग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो तीन तो आपके इससे जुड़े होंगे, सही होंगे, एक गलत होगा, वही गलत आप लोग ढूंढ लीजिए। गलत आप लोगों को क्या करना है, ढूंढ लेना है। यह दागो और भूलो जान भूल जागो जान जाओ श्रेणी की चौथी पीढ़ी की मिसाइल है। इसका विकास डीआरडीओ द्वारा एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम के तहत किया गया है। नांग को स्थल और वायु आधारित प्लेटफॉर्म से लॉन्च किया जा सकता है। यह सभी मौसम और दिन रात में काम करने में सक्षम है। तो इसमें आपका ए गलत है और बाकी आप देखेंगे बी सी डी बिल्कुल सही है। चवालीस में आप लोग क्या लगाएंगे, ए। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या पूछ रहा है, कभी कभी समाचारों में लिखने दिखने वाला प्रोजेक्ट लून किससे संबंधित है? ये है आपका बेतार संचार प्रौद्योगिकी से संबंधित। पैंतालीस में आपका बी, पैंतालीस में बी। क्वेश्चन है हमारे सामने छियालीस, मेलवेयर मालवेयर के संदर्भ में निम्नलिखित युगों पर विचार करना है आपको। क्या करना है, विचार करना है। और आप देख रहे हैं कि साइबर अटैक आजकल ज़्यादा ही हो रहे हैं और इसमें से सही सम्मिलित आपको चुनना है, बिल्कुल सही आप लोगों को देखना है। ट्रोजन हॉर्स या नेटवर्क के माध्यम से फैलने के लिए स्वयं की प्रतिकृतियां बनाता है। एडवेयर ये विज्ञापन में काम आने वाला एक सॉफ्टवेयर है। रैनसमवेयर जब तक मांगी गई धनराशि का भुगतान नहीं किया जाता तब तक कंप्यूटर तक पहुंच को बाधित कर देता है। इसमें आपका ये दूसरा सही है और तीसरा सही है, लेकिन एक आपका गलत है, सम्मिलित नहीं है, एक तरह से सही परिभाषा नहीं दे रहा है। तो इसमें आप लोग बी लगाएंगे। क्या लगाएंगे, बी। सैंतालीस छियालीस में बी। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये आपका मानव रहित हवाई ड्रोन से संबंधित है। सैंतालीस में डी। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, निम्नलिखित में से कौन सा गुप्तकालीन मंदिर मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? क्या हम पूछ रहा है, नहीं है। तो याद रखना होगा, इसमें नचना कोठार का पार्वती मंदिर है, भीतर गांव का ये मंदिर नहीं है आपका, भूमरा का शिव मंदिर है और तिगबा का विष्णु मंदिर भी है। तो अड़तालीस में बी लगाएंगे आप लोग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनचास, जनसंख्या 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में नगरीय जनसंख्या कितनी देखने को मिलेगी आपको? नगरीय ये आप देखेंगे सत्ताईस दशमलव छह प्रतिशत, यानी कि आपका उनचास में बी। क्वेश्चन नंबर पचास, निम्नलिखित में से किसे चूना नगरी के नाम से आप लोग जानते हैं? तो ये आप सभी जानते हैं कटनी के नाम से। यहाँ बाहर ही आप लोगों को सीमेंट फैक्ट्रियाँ भी देखने को मिलेंगी और एमपी का एक जिला भी है, ठीक है। तो राजा मानसिंह तोमर संगीत एवं कला विश्वविद्यालय कहाँ देखने को मिलेगा? ये भी आप देखेंगे ग्वालियर में देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री, ये तो आप लोग जानते होंगे, इनमें से कोई नहीं, यानी कि उमा भारती थी, और उमा भारती का इसमें ऑप्शन नहीं है, तो आप लोग क्या लगा देंगे? D option. Doctor Shivmangal Singh Suman की प्रसिद्ध कृति क्या है? ये याद रखिएगा, ये है आपकी मिट्टी की बारात, मिट्टी की बारात। तिरपन में भी आपका डी ही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौवन क्या पूछ रहा है हमसे? निम्नलिखित में से कौन सा समारोह देवास में आयोजित होता है? देवास में कौन सा होता है? तो ये आप देखेंगे कुमार गंधर्व समारोह, चौवन में भी आपका डी। जाम त्रिकोण में शामिल कौन सा है? जाम त्रिकोण में शामिल है ये आप देखेंगे जनधन योजना, आधार, मोबाइल नंबर, यानी कि आपका डी ऑप्शन इसमें होगा। ई जिला परियोजना जी टू सी के आदान प्रदान सुधार हेतु अवधारित है, इसमें जी टू सी क्या है ये आखिर, इसका पूरा नाम क्या कह सकते हैं आप लोग? तो इसमें आए इसका गवर्नमेंट टू सिटीजन, याद रखिए गवर्नमेंट टू सिटीजन। छप्पन में आपका ए। क्वेश्चन है आपके सामने संतावन, निम्नलिखित में से भारतीय माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है, तो ये आप सभी जानते हैं कौन है। अभी हाल ही में ही आपने देखा होगा बड़े-बड़े मंत्री इसका प्रचार प्रसार भी कर रहे थे, कू ऐप। कौन है? कू ऐप, ठीक है। मध्य प्रदेश में लोक सेवा दिवस कब मनाते हैं? लोक सेवा दिवस की बात कर रहे हैं तो ये मनाते हैं 25 सितंबर को। 25 सितंबर को लोक सेवा दिवस के रूप में मनाया जाता है मध्य प्रदेश में। मातृत्व लाभ संशोधन अधिनियम 2017 के अनुसार प्रत्येक महिला को मिलने वाले मातृत्व अवकाश की अवधि 12 सप्ताह से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है इसमें? इसमें कर दी गई है 26 सप्ताह। कितनी? 26, 26, ठीक है। विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मलेरिया दिवस ये 25 अप्रैल को। कित कब? 25 अप्रैल को, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने इकसठ, निम्नलिखित में से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का उदाहरण है। ये आप देखेंगे हॉजी हॉरिजॉन्टल मार्केट सॉफ्टवेयर, ये नाम भी सुन रहे हैं आप लोग। चलिए इकसठ में आपका सी आप लोग लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर बासठ, भारत की एकमात्र महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त इनमें से कौन सी थी? मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पूछ रही हैं, तो याद रखिए वी एस रमा देवी साहब। बासठ में डी। क्वेश्चन नंबर तिरसठ क्या पूछ रहा है? संघ लोक सेवा आयोग को निम्नलिखित में से कौन सा, कौन से कार्य सौंपा गया है, सौंपे गए हैं? अखिल भारतीय सेवाओं के लिए परीक्षा का आयोजन करना, दो या अधिक राज्यों के अनुरोध पर भर्ती के संबंध में सहायता करना, लोक सेवाओं से संबंधित अनुशासनिक विषयों पर परामर्श करना, ये तीनों बात सही बात है। ठीक है, तिरसठ में आपका ए। क्वेश्चन नंबर चौसठ क्या कह रहा है चौसठ? नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। और आप जानते हैं योजना आयोग के भी आपके अध्यक्ष होते थे प्रधानमंत्री। और आप सभी लोगों को ये भी मालूम होगा कि योजना आयोग को स्थापित करके आपका नीति आयोग आया हुआ है। और नीति आयोग एक जनवरी सन 2014, माफ करिए 2015, 2014 अगस्त में आप देखते हैं कि घोषणा हुई थी, प्रधानमंत्री साहब ने की थी, और 15 में ये आ चुका था, उसे प्रतिस्थापित कर थी। तो इसमें आपका बी सही होगा चौंसठ में। क्वेश्चन नंबर पैंसठ क्या कह रहा है पैंसठ? मंडल आयोग की सिफारिशें इनमें से किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में लागू हुई थी? तो ये थे आपके विश्वनाथ प्रताप सिंह। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने छियासठ, मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग के सभी सदस्यों को पद नियुक्त करने का अधिकार इनमें से किसके हाथ में है? मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग की बात कर रहा है, तो याद रखिए राज्यपाल के पास। छियासठ में आपका डी। क्वेश्चन नंबर सड़सठ, केंद्रीय सतर्कता आयोग सीवीसी निम्नलिखित में से किस समिति की सिफारिश पर गठित की गई थी? तो ये थी आपकी के संथानम समिति। इस तरह की समितियों को भी आप लोग याद रखिए, उनसे भी डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार आता है। सड़सठ में ए। क्वेश्चन अड़सठ, राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी की स्थापना बताइए 18 अक्टूबर 2010 को। अड़सठ ए, अड़सठ ए। उनहत्तर, राज्यसभा और लोकसभा टीवी के विलय के बाद अब इसमें से इसे क्या नाम दिया गया बताइए? तो संसद टीवी। क्या? संसद टीवी। उनहत्तर में बी। सत्तर, हाल ही में पद्म विभूषण से सम्मानित गुलाम मुस्तफा खान का निधन हो गया, वे निम्न में से किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? तो याद रखिए शास्त्रीय संगीत से। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2021 का यानी कि 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये आप देखेंगे गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में। इकहत्तर में आपका ए। क्वेश्चन नंबर, हाल ही में किसे ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का पहला उप महासचिव नियुक्त किया गया? तो ये है आपका अभिषेक यादव। बहत्तर में आपका बी। क्वेश्चन नंबर आपका तिहत्तर, भारत का प्रथम कोविड नाइन्टीन समर्पित अस्पताल किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में खोला गया? तो याद रखिए महाराष्ट्र में, क्योंकि आपने देखा है महाराष्ट्र में किस तरह से हाहा हाहाकार मची हुई थी, आप समझ रहे हैं। तो इसमें आपका डी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर को, कोरोना से मुझे लगता है एक आध क्वेश्चन जरूर पूछेगा, सभी जानकारी याद रखिए। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद की को वित्तीय सहायता कहाँ से प्राप्त होती है? तो ये आप देखेंगे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा दी जाती है। चौहत्तर में भी आपका डी। पचहत्तर, भारत में स्वतंत्रता से पहले निम्नलिखित में से किस ने धन निकासी की अवधारणा पर विचार किया था? तो ये आपके दादा भाई नौरोजी। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन लगाएंगे। छिहत्तर, अवस्फीतिकारी और मुद्रास्फीतिकारी अंतरालों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो बाकी तीन तो सही होंगे, एक आपका गलत होगा और गलत आप लोगों को छांट के वो लगा देना है। अवस्फीतिकारी अंतराल कम मांग के आकार को दर्शाता है, मुद्रास्फीति अंतराल अधिक मांग के आकार को दर्शाता है। अवस्फीतिकारी अंतराल का कारण आउटपुट रोजगार और मूल्य स्तरों में वृद्धि होती है, निवेश मांग में कमी के कारण अवस्फीतिकारी अंतराल होता है। तो याद रखिए इसमें आपका सी ऑप्शन होगा, छिहत्तर में सी लगाएंगे, सी आपका गलत होगा, बाकी ये भी डी आपका बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण को किस राज्य में वेनेडियम के भंडार मिले हैं? तो ये आपको देखने को मिलेगा अरुणाचल प्रदेश में, चाइना से लगा हुआ है। सतहत्तर में ए। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, निम्नलिखित में से कौन भुगतान संतुलन के चालू लेखा का हिस्सा नहीं है? नहीं है पूछ रहा है, तो बाकी तीन होंगे आपके, एक नहीं होगा, वही आपको देखना है, इसमें से छांटना है। वस्तुओं का निर्यात आयात, सेवाओं का निर्यात आयात, आय प्राप्ति और भुगतान, पूंजीगत प्राप्ति और भुगतान। तो इसमें आपका डी होगा अठहत्तर में, अठहत्तर में डी आपका भुगतान संतुलन की चालू लेखा का हिस्सा नहीं है, ठीक है, बाकी आपका एबीसी बिल्कुल है। क्वेश्चन नंबर उन्यासी, व्यापार करने की सुविधा का सूचकांक यानी कि ease of doing business index की घोषणा कौन करता है? तो आप सभी जानते हैं इसे तो, कि नहीं जानते हैं? विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक, ठीक है, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर हमारे सामने अस्सी, अंतरिक्ष में स्थापित भारत का पहला संचार उपग्रह कौन सा था? एप्पल। क्वेश्चन है इक्यासी, टीसीपी आईपी मॉडल में निम्नलिखित में से कौन से लेयर नहीं होते हैं? लेयर नहीं होते हैं। Application layer, transport layer, internet layer, data link layer. तो इसमें आपका डी नहीं होगा, डाटा लिंक लेयर नहीं होगा, ठीक है, इक्यासी में आपका डी। क्वेश्चन नंबर बयासी की तरफ चलते हैं। मैक, मैक एड्रेस के संबंध में कौन सा कथन सही है?
इसका उपयोग वायरलेस एथरनेट जैसी ई आई ई ई ई आठ सौ दो नेटवर्क तकनीकों में होता है। यह एक अद्वितीय भौतिक भौतिक पता है जो किसी नेटवर्क कार्ड के भौतिक नेटवर्क में कम्युनिकेशन के लिए दिया जाता है। इसे बर्न एंड एड्रेस या फिर ईथरनेट हार्डवेयर एड्रेस भी कहते हैं। तो इसमें आपके तीनों सही हैं। क्या है? डी ऑप्शन होगा आपका। क्वेश्चन नंबर तिरासी, ईमेल के संदर्भ में संबंध में मेल उपयोगकर्ता एजेंट क्या है? क्या है? ए, यह एक प्रकार का एप्लीकेशन प्रोग्राम है जिसकी मदद से उपयोगकर्ता मेल लिखता है और भेजता है। और आप भी आजकल अच्छा मेल करते रहते हैं, मतलब ईमेल, समझ रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक मेल। तो तिरासी में आप सी लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर चौरासी, मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी विवेक सागर प्रसाद को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ महासंघ ने वर्ष 2019 में कौन सा पुरस्कार दिया था? तो ये दिया, ये आप देखेंगे rising star of the year, चौरासी में ये। क्वेश्चन नंबर पचासी, इक्कीस जुलाई 2020 को लखनऊ के एक अस्पताल में लालजी टंडन का निधन हो गया। वे मध्य प्रदेश के क्या थे? राज्यपाल साहब। अभी आप लोग वर्तमान में देख रहे हैं, अभी कौन राज्यपाल है बताइए नीचे। 26 सितंबर 2020 को निम्न में से कौन सी फ्लाइट लेफ्टिनेंट राफेल लड़ाकू विमान उड़ाने वाली एक पहली महिला फाइटर पायलट बनी है? तो ये तो आप लोगों को नाम होगा, काफी चर्चा में रही थी, शिवांगी सिंह। छियासी में सी। सतासी, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व कौन से जिले में है? बांधवगढ़ उमरिया, सतासी ए। अठासी, नौरादेही अभ्यारण्य की स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में प्रथम स्थान इंदौर। कौन सा? इंदौर। ये आप देख रहे हैं कि काफी अच्छा प्रदर्शन कर रहा है, लगातार कर रहा है। नांदना पेंट कला कहाँ की है? ये आप देखेंगे धार झाबुआ की आदिवासी आदिवासी महिला द्वारा पहन पहने जाने वाली परिधान में लहंगा और ओढ़नी पर खास पेंटिंग है। एमपी की है, काफी पूछा जा सकता है। नब्बे में आपका ए। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, आत्मनिर्भरता का रोड मैप जारी करने वाला देश का पहला राज्य, ये आपका एमपी ही हो सकता है, शिवराज सिंह। भारतीय वन रिपोर्ट 2019 यानी कि 2019 के अनुसार मध्य प्रदेश में कौन से जिले में सबसे अधिक वन आवरण आवरण बढ़ा है? तो ये आप देखेंगे पन्ना में। पन्ना आप लोग जानते हैं, और यहाँ आप देख रहे हैं कि हीरे की खोज हो रही है तो पेड़ काटे जाने की भी बात हो रही है, आंदोलन भी चल रहा है, आप लोग भी आंदोलन कर रहे हैं। निम्नलिखित में से किन्हें पद्मश्री 2021 यानी कि 2021 में अवार्ड दिया गया? तो याद रखिए इसमें ए आपकी भूरी बाई को कपिल तिवारी, यानी कि आपका डी होगा तिरानवे में, ए और बी, ठीक है।
और एमपी से हैं ये, इसलिए पूछ रहा है। मध्य प्रदेश से राज्यसभा सदस्य के रूप में ज्योतिरादित्य सिंधिया और दिग्विजय सिंह के अलावा एक कौन निर्वाचित हुए? तो याद रखिए ये हैं आपके सुमेर सिंह सोलंकी। और आप देखते हैं कि पहले ज्योतिरादित्य सिंधिया आपके कांग्रेस में थे, फिर उसके बाद उनने देखा कि यहाँ व्यवस्था नहीं हो रही तो वो बीजेपी में चले गए। एक तरह से आप समझिए कि अगर राजनीति का किसी ने फायदा उठाया है इतिहास में और आज भी, तो वो सिंधिया घराना है। जो भी सत्ता में होता है उसका फायदा उठाने के लिए एक तरह से आप कह सकते हैं कि मलाई खाना असली खिलाड़ी वही है सिंधिया परिवार। अब इसे आप लोग किस नज़र, किस तरीके से देखते हैं, आप लोग देखते रहिए। क्वेश्चन नंबर पंचानवे, निम्न में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा में शामिल नहीं है? शामिल नहीं है तो इसमें आप देखेंगे सौर ऊर्जा है, प्राकृतिक गैस, भूतापीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा। तो याद रखिए इसमें प्राकृतिक गैस नहीं है शामिल। पंचानवे में आपका बी। क्वेश्चन नंबर छियानवे, निम्नलिखित में से कौन नॉन बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक है? तो याद रखिए ये आपका डीडीटी है, यूरेनियम है, पारा है, यानी कि सभी है। छियानवे में आपका डी। क्वेश्चन नंबर संतानवे, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा सबला महिला सब महासभा का आयोजन कब किया गया? तो याद रखिए किया गया था आपका 8 मार्च 2020, 8 मार्च 2020, संतानवे ए। क्वेश्चन नंबर अंठानवे क्या पूछ रहा है? अब्दुल लतीफ किस खेल से संबंधित हैं? तो ये है आपकी फुटबॉल से। भारत की प्रथम स्वदेशी कोरोना वैक्सीन का नाम बताओ। कोवैक्सीन और कोविशील्ड दो आप लोग देख रहे हैं हमारे देश में काफ़ी लग रही हैं, तो आप लोगों ने कोवैक्सीन लगवाई होगी या कोविशील्ड, लेकिन कोवैक्सीन स्वदेशी है, ठीक है। खेलों को उद्योग का दर्जा दिए जाने किस राज्य ने दिया है? तो ये आपका मिजोरम है, सौ में आपका ए। तो चलिए ये थे आपके पांच मॉडल पेपर, इन्हें आप लोग परीक्षा से पहले ज़रूर देख के जाइएगा। और भी आप लोग जब तैयारी हो जाती है पूरी तो इस तरह के mock test आप लोग दिया करिएगा, ठीक है। इससे क्या होता है कि हमें अपनी औकात मालूम चलती है एक तरह से। चलिए हम लोग तो मिलते ही रहेंगे, हम लोग कहाँ जाने वाले हैं, ठीक है।